तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो 2000 रुपये के नोट का circulation बंद किया जा रहा है, उसके पीछे का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्यों RBI 2000 रुपये के नोट पब्लिक से कलेक्ट करेगी, इन सब चीज़ों से जुड़ी इंपॉर्टेंट बातें आपको इस वीडियो में पता लगने वाली है। So keep watching the video. तो सबसे पहले तो 2000 रुपये का circulation क्यों बंद किया जा रहा है, क्यों RBI इनको वापस पब्लिक से कलेक्ट करेगी, इसके मेनली दो रीज़न बताए गए हैं। रीज़न नंबर फर्स्ट में ये बताया गया है कि जो 2000 रुपये के ज़्यादातर नोट है वो 2017 मार्च के पहले से प्रिंट हो रखे हैं, जिनका फोर से फाइव ईयर्स का लाइफ स्पैन जो है वो लगभग पूरा हो रहा है। So this is the first reason. और सेकंड रीज़न की अगर बात करें तो पब्लिक द्वारा इन नोट्स का इतना यूज़ देखा नहीं जा रहा है ट्रांजैक्शन करते हुए। So this is the second reason. तो ये दो रीज़न गवर्नमेंट की तरफ से बताए गए हैं, जिसके चलते क्लीन नोट पॉलिसी जो है RBI रन करेगी, जिसके अंतर्गत RBI 2000 रुपीज़ के सारे नोट्स पब्लिक से कलेक्ट करेगी और उसके बदले में उनको गुड क्वालिटी नोट्स जो है प्रोवाइड कराएगी। तो यही इस पूरी पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव है। अब बात कर लेते हैं कि क्या लीगल टेंडर ही नहीं रहेंगे 2000 रुपये के नोट, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो, yes the 2000 rupee bank note will continue to maintain its legal tender status. तो लीगल टेंडर बने रहेंगे, ऐसा नहीं है कि 2000 रुपये के नोट बंद ही हो गए, आप इसका ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। काफ़ी सारे लोग इस बारे में मिसगाइड भी हो रहे थे, तो ये आप बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, लीगल टेंडर 2000 रुपये का नोट अभी भी है। ऑल्सो इसको नेक्स्ट पॉइंट में ही क्लियर कर दिया गया है, members can also use 2000 rupees note for the transactions and for receiving the payments, यानी आप पेमेंट कर भी सकते हो, पेमेंट रिसीव भी कर सकते हो 2000 रुपये के नोट में। और ये इसलिए क्लियर किया गया है, ज़्यादातर लोग हो सकता है इस नोटिफिकेशन के आते ही कल से ही 2000 रुपये के नोट जो है वो लेना बंद कर दें, ये सोचते हुए कि उनको आगे चल करके प्रॉब्लम हो सकती है, 2000 रुपये के नोट एक्सचेंज कहाँ पे कराएंगे या फिर डिपॉजिट करने में कोई इशू आएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो आप बिना किसी टेंशन के 2000 रुपये के नोट का यूज़ भी कर सकते हो और पेमेंट्स रिसीव भी कर सकते हो। अब बात करें इनका क्या प्रोसेस रहेगा इसके बारे में, तो आप अपने बैंक अकाउंट में सिंपली जा करके 2000 रुपये के नोट डिपॉजिट भी कर सकते हो, देयर इज़ नो इशू। साथ ही साथ आप 2000 रुपये के जो नोट है वो एक्सचेंज भी करा सकते हो। 23 मई 2023 से ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा, जब से आप किसी भी अपनी बैंक ब्रांच में जा करके आप नोट्स एक्सचेंज भी करा सकते हो और ऑल्सो आप डिपॉजिट भी कर सकते हो अपने बैंक अकाउंट्स में, there is no issue. Exchange limit की अगर बात की जाए तो मैक्सिमम आप वन टाइम में बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा के नोट नहीं एक्सचेंज करा पाओगे। तो अब यहाँ पे एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप देख सकते हो, ये non account holder also can change two thousand rupee bank notes up to a limit of twenty thousand rupees at a time at any bank branch. यानी कि किसी पर्सन के पास में अगर कोई बैंक अकाउंट नहीं भी है, स्टिल वो बैंक की किसी भी ब्रांच में जाकर के एक टाइम पे मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये तक के दो हज़ार रुपये के नोट जो है एक्सचेंज करा सकता है, there is no issue at all. तो सभी बैंक्स के साथ साथ में यहाँ पे RBI के रीजनल ऑफिसेज, 19 रीजनल ऑफिसेज जो है वहाँ पर भी आप जा कर के इन नोट्स को एक्सचेंज कराने के प्रोसेस को पूरा कर सकते हो। साथ ही साथ में एक्सचेंज और डिपॉजिट करते टाइम पे जो सीनियर सिटीजन्स है और जो डिसेबल्ड पीपल है उनके लिए स्पेशल अरेंजमेंट्स भी किए जाएंगे, ऐसा यहाँ पे RBI ने बोला है। और जो बैंक्स इन सब चीज़ों को प्रॉपरली फॉलो नहीं करता या फिर रिफ्यूज़ करता है, आपको मना करता है आपका नोट एक्सचेंज करने से, आपके नोट्स को डिपॉजिट करने से अगर रिफ्यूज़ कर देते हैं तो उसकी कंप्लेंट आपको कहाँ पे करनी है, उसकी कंप्लेंट आपको RBI के ग्रीवेंसेस पोर्टल के ऊपर करनी है। वहाँ पे आपको एक कंप्लेंट रजिस्टर करनी है और उस पोर्टल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो 23 मई से आप सभी लोग ये प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हो और इसको प्रोसेस को पूरा करने की जो लास्ट डेट है वो सितंबर 30 2023 है। तो 30 सितंबर 2023 से पहले आप सभी लोग ये प्रोसेस को ज़रूर से पूरा कर ले और गवर्नमेंट का साथ ज़रूर दें। So that's it for today. Thanks for watching this video. I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे इस चीज़ से रिलेटेड। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट भी कर सकते हो। Thanks for watching this video.